दिग्रश शहर से सटे रामगाव डोरली गाव की एक किसान के खेट में हाली में अवैद रूस से गांची की फसल उगाने की चोकानी वाली घटना का परताफाश हुआ है इस मामले में दिग्रश पुलिस ने हरकत में आते हुए संबंदित किसान को हिरासत में लिया है सूतरों ने बताया कि रविवार देरिश शाम को उक्तमामले की कारवाही सुरेश आत्माराम आड़े के खेट से गांची की अवैद फसल बरामद हुई बताया ज्यारा है कि कपास और तूवर यानि अरहर की फसल की बीच गांची की फसल लगाई हुई थी सूतरों ने बताया कि पिलिस की कारवाही में करीब साथ किलो गांची की फसल बरामद हुई जिसके अंदासन कीमत तीन लाग से अधिक बतायचारी है मालूम हो कि विभागे पिलिस अधिकारी आदित्यम मिर्खेलकर पिलिस नरीक्षक प्रदीप परदेसी दिगरस पिलिस थाने के पिलिस नरीक्षक सोराजी आमले के मारग दर्शिन में सहायक पिलिस नरीक्षक कैलाश कट्टे सहायक पिलिस नरीक्षक विजर रतनपार्खी, सहायक पिलिस नरीक्षक गनेश वनारे, PSI भगवाल पायगन, PSI रंदे, LCB दस्ते के कुनाल रूडे, ब्रह्मान अंटाले, सचिन राउद, ड्राइवर गाडे, आदि इस गंभीर मामले के सहित कारवाई में शामिल थे BCN News के लिए दिगर से जुबेर खान की रिपोर्ट